इस वीजियो के समर्थन में यूपी के देवरिया के विधायक सामने आए दरसल आपको बता दे गाना गाता हुआ ये यूबक मुफस्सिल ठाना के हाज़त का बता आ जा रहा है गाने के दौरान किसी ने इसको अपने कैमरे में कैद कर लिया और सोशल मीडिया पर वारल कर दिया कैदी को शराब के नशे में पुलिस ने पकड़ा तो शराबी ने हाज़त में ही गायक पबन सिंग का एक गाना बेहत सुरिली आवाज में गाने लगा दरसल देजर रात इस शराबी को शराब के नशे में गिरफतार किया गया था जैसा कि इस गाने में आप सुन सकते है ये युवक दर्दुभरी आवाज में गाना-गाता दिख रहा है गाने के बोल के मुताबिक पतनी अपने शराबि पती के पीनी का जिक्र कर रही है अब इस वीडियो के वारल होने के बाद देवरिया के विधायक शलब मनी तृपाथी ने युवक का गाता हुआ वीडियो शेर किया और लिखा कि टीवी के पुर्व सहयोगी मोहनपत के माध्यम से संपर्क करने पर पता चला कि ये कैमूर का गरीब युवक कनहिया है नशे में मिलने पर बिहार पुलिस ने इसे जेल भेजा इनकी कानूनी मदद के उपरांत इन्हें सुधारने का प्रयास होगा साथ ही यूपी के मशहूर त्रीनेट्र स्टूडियो में गाने का अवसर भी उपलत कराया जाएगा विधायक शलब मनीत रिपाठी के इस ट्वीट के बाद गीतकार अंकित तिवारी ने भी इसे ट्रीट किया और लिखा कि नशा एक समाजिक बुराई है और सिर्फ कला में शक्ती है इस बुराई को हराने की मैं इस व्यक्ति को अपने म्यूजिक कंपनी की तरफ से एक गाने का मौका देना चाहता हूँ गायक अंकित तिवारी के इस ट्वीट के बाद दिवरिया की विधायक ने इस ट्वीट को रेट्वीट किया और कहा कि भटकते हुए कदमों से प्रतिभा और मिधा तलाश उसे सवारने का बीड़ा कोई महान हिदय ही उठा सकता है अंकितिवारी जी आपने जो बड़पन दिखाया है उसके लिए आपका हिदय से साधुवाद बेरहाल सोशल मीडिया पर ये युवक जम कर वारल हो रहा है और लोग इस वीजियो को शेर भी खूब कर रहे हैं जरिया काता ही बला माजी ना या मेले न जरिया और उनके खाती रो में छुटका उनके खाती रो में छुटका खाना ना ही खाता दरोगा जी हो चार दिन से पिया वाबा में पाता दरोगा जी हो